अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज जो मज़ेदार सी रेसिपी बनने जा रही है वो है Orange Turkish Delight. बहुत ईजी रेसिपी है और बहुत टेस्टी रेसिपी है। इसके लिए मैंने 12 से 14 अदद ऑरेंजेस का जूस निकाल लिया और मेक श्योर करेंगे जो ऑरेंज हैं वो तुर्श ना हों। इस तरह से हमें वो टेस्ट नहीं मिल पाएगा जो हमें चाहिए। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। दो कप ऑरेंज जूस ले लिया है। एक कप इसमें स्टार्च ऐड कर लेंगे, यानी कि फोर टेबल स्पून इसमें हम स्टार्च ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। एक कप इसमें शुगर ऐड कर देंगे, यानी कि फाइव से सिक्स टेबल स्पून इसमें शुगर ऐड की है। जी, यहाँ पे ये डन है। अब हमने ले लिया है एक पैन और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसको कुक करेंगे और ये सारा बैटर इसमें ऐड कर देंगे और इसको चलाते रहेंगे, यानी कि इसको आपने छोड़ना नहीं है, चम्मच चलाते रहना है मीडियम फ्लेम पर ही। वीडियो देखने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड शेयर करें। मिक्सर की मदद से भी आप इसको कर सकते हैं ताकि इसमें लम्स ना बने और अच्छी तरह से ये स्मूथ सा तैयार हो जाए। थिक होने तक हम इसको कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पर। बहुत इजी रेसिपी है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स में मुझे अपना फीडबैक दीजिएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पे ये डन है। अब हम इसको यहाँ पे हमने इसको सेट कर लिया था और आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं एक घंटे के लिए ताकि ये अच्छी तरह से आ, सेट हो जाए। और यहाँ पे हमने कोकोनट इस पर स्प्रिंकल किया है और इसको पीसेस में काट लेंगे, यानी कि एट लीस्ट आप इसको एक घंटे के लिए फ्रीज़र में रखें और इसको एंजॉय करें। बहुत इजी रेसिपी है। यहाँ पे इसकी फ़ाइनल लुक देख सकते हैं। Orange Turkish Delight रेडी हो चुका है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी।
जी तो इसके साथ अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।